नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा 30 वाट से लेकर 150-200 वाट तक जो बड़े-बड़े एलईडी लाइट आते हैं वो अगर ख़राब हो जाते हैं तो हम उनको कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास में ये पैनासोनिक कंपनी का एक 45 वाट का एलईडी लाइट आया है, ये बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हो, ये जो बड़े-बड़े एलईडी लाइट होते हैं इनको रिपेयर करने का बहुत ही आसान तरीका आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। आप सभी प्रकार के एलईडी लाइट को रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों ये जो एलईडी लाइट होता है इसमें सिर्फ दो चीज़ होता है, एक होता है ड्राइवर सर्किट और एक होता है हमारा एलईडी पैनल यानी कि ये जो एमसीपीसीबी। तो यही दोनों चीज़ होता है। ये जो ड्राइवर सर्किट होता है दोस्तों, ये हमारा 220 वोल्ट एसी सप्लाई इसमें इनपुट आता है, यानी कि इसमें 220 वोल्ट एसी सप्लाई देना पड़ता है। और ड्राइवर सर्किट हमारा डीसी वोल्टेज आउटपुट करता है, जिस डीसी वोल्टेज से हमारा ये एमसीपीसीबी यानी कि एलईडी पैनल जलता है। तो यही इसका मैकेनिज्म है और कुछ भी नहीं है। तो चलिए दोस्तों, इसको मैंने सबसे पहले आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए इसका जो दोनों वायर है यानी कि दोनों तार है, इनको मैंने क्या करता हूँ सीरीज बोर्ड में ही लगाता हूँ। अगर आप रिपेयरिंग का काम करते हो तो सीरीज बोर्ड आपको ज़रूर बना लेना चाहिए। जो भी चीज़ चेक करोगे सबसे पहले सीरीज बोर्ड में ही चेक करना है। तो देखिए सीरीज बोर्ड में मैंने ये दोनों तार को लगा लिया हूँ और स्विच को ऑन कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा एलईडी पैनल बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। चलिए अभी मैंने ये दोनों तार को सीरीज बोर्ड से निकाल लेता हूँ और इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों ये जो हमारा दोनों तार है इनको ही चेक करना है। अगर तार कहीं से कटा हुआ होगा या फिर टूटा हुआ होगा तो हमारा जो 220 वोल्ट एसी सप्लाई होगा वो हमारा ड्राइवर सर्किट में नहीं जा पा रहा होगा और इस वजह से भी हमारा जो एलईडी लाइट है ये भी नहीं जलेगा। सबसे पहले आपको वायर को ही चेक करना है। तो वायर को चेक करने के लिए भी दोस्तों आपको इसको खोलना ही पड़ेगा। इसको खोलने के बाद ही इसका जो ड्राइवर सर्किट होता है वो निकलेगा और आप वायर को चेक कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों इसको कैसे खोलना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सभी जो हमारा एलईडी लाइट होते हैं उसमें स्क्रू या फिर नट बोल्ट कसा जाता है, तो उनको सबसे पहले आपको ध्यान से खोलना पड़ेगा। इसमें देखिए यहाँ पर एक स्क्रू है और यहाँ पर दो और यहाँ पर दो, तो टोटल इसमें पाँच स्क्रू है और ये पांचों स्क्रू को मैंने निकाल लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों अभी मैंने यहाँ पर इसका ऊपर का कवर को निकाल लिया हूँ और यहाँ पर दोस्तों हमारा इसका ड्राइवर सर्किट है और इसके बारे में यहाँ पर डिटेल में लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। ये पैनासोनिक कंपनी का है, 45 वाट का है और इसका मॉडल नंबर, ये मेड इन इंडिया है, सब कुछ लिखा हुआ है दोस्तों डिटेल में। तो अभी हमें क्या करना है, ये ड्राइवर सर्किट का जो ऊपर का कवर है दोस्तों इसको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा दो स्क्रू लगा हुआ है और ये देख सकते हैं दोस्तों हमारा एमसीपीसीबी यानी कि एलईडी पैनल है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एलईडी पैनल को चेक कर लेना है। तो इसको देखकर ही आप पता लगा सकते हो ये सही है या फिर ख़राब है। तो देखकर कैसे पता लगाना है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे छोटे-छोटे एलईडी होते हैं, तो सभी एलईडी को देखना है। अगर किसी एलईडी जला हुआ होगा या फिर उसके अंदर में काला रंग का दाग नजर आएगा तो उसका मतलब वो एलईडी ख़राब हो चुका है, तो आपका एमसीपीसीबी जो है वो नहीं जलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा लगभग सारे एलईडी सही नज़र आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये एमसीपीसीबी हमारा बिल्कुल बढ़िया है। तो अभी हमें क्या करना है, ये ड्राइवर सर्किट को ही चेक करना है, इसका आउटपुट का वोल्टेज आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। ये जो आउटपुट में डीसी वोल्टेज देता है उसको चेक करना है, इसको 220 वोल्ट एसी सप्लाई में लगा के। तो मैंने यहाँ पर ये दोनों स्क्रू को खोल लेता हूँ।
तो दोस्तों ये देखिए इसका जो ऊपर का ढक्कन है ये निकल चुका है और ये इसका ड्राइवर सर्किट है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। और ड्राइवर सर्किट के ऊपर में भी काफ़ी सारी चीज़ें लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर हमारा इनपुट जो वोल्टेज होता है वो 230 वोल्ट, यानी कि हमारा जो घर में 220 वोल्ट एसी सप्लाई आता है वही इनपुट वोल्टेज होता है। और आउटपुट जो वोल्टेज होता है वो दोस्तों हमारा 75 से इक्यासी वोल्टेज डीसी हमारा निकलता है आउटपुट में, लगभग 80 वोल्टेज की बराबर ये हमारा आउटपुट में देता है इस एमसीपीसीबी को जलाने के लिए, और वो डीसी वोल्टेज होता है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो वाट होता है वो मैक्सिमम 45 वाट का है। और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज, हमारा इंडिया में 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी ही चलता है। और टेम्परेचर वगैरह सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यही जो आउटपुट, इनपुट और हमारा जो वाट, यही तीनों मेन है। तो अभी देखिए इसको हमें निकालना है, तो यहाँ पर देखना है ये जो ड्राइवर सर्किट है ये स्क्रू के द्वारा कसा हुआ है या फिर नहीं। तो यहाँ पर इसका जो ऊपर का ढक्कन है ये कुछ इस तरीके से निकल जा रहा है। तो ये देखिए दोस्तों इसको मैंने निकाल लिया हूँ। और यहाँ पर हमें क्या करना है, मैं आपको बताया था सबसे पहले ये जो हमारा वायर है, ये जो 220 वोल्ट एसी सप्लाई का वायर, इसको हमें चेक करना है। यहाँ पर 220 वोल्ट एसी सप्लाई आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो इसको हमें यहाँ से निकालना पड़ेगा दोस्तों। ये जो हमारा ड्राइवर सर्किट है इसको निकालने के बाद ही हम इसको अच्छे से चेक कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों इसके नीचे में ग्लू लगा हुआ था जिसकी वजह से ये इसके नीचे में चिपक के रहा था। तो इसको मैंने यहाँ से निकाल लिया हूँ। और यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना है, ये जो इसका नीचे का जो प्लास्टिक है दोस्तों इसको भी निकालना है, नहीं तो इसका जो सर्किट का नीचे का भाग है वो हमें दिखाई नहीं देगा। तो ये देखिए दोस्तों इसको मैंने निकाल लिया हूँ। और इसके बाद में दोस्तों हमें क्या करना है, हमारा मल्टीमीटर को लेना है और मल्टीमीटर को ये जो कंटिन्यूटी वाला मोड है यहाँ पर लगा देना है। और मल्टीमीटर को मैंने यहाँ पर ही रख लेता हूँ इस प्रकार से। और इसके बाद में दोस्तों जो मल्टीमीटर का दोनों प्रोब है इनको हमें क्या करना है, आपस में मिलाना है। तो हमारा मल्टीमीटर से साउंड आ रहा है तो मल्टीमीटर सही है। अभी हमें क्या करना है, ये जो दोनों तार है दोस्तों, इन दोनों तार में हमें सबसे पहले मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को लगाना है। अगर दोनों तार में मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को लगाने से हमारा यहाँ पर साउंड आता है, जैसे कि इस प्रकार से मल्टीमीटर से साउंड आता है, तो इसका मतलब आपका जो एलईडी पैनल का जो सर्किट है वो कहीं से शॉर्ट है। तो शॉर्ट होने की वजह से इस प्रकार से साउंड आता है मल्टीमीटर में। तो सीरीज बोर्ड से भी पता चल जाएगा, अगर आपका ड्राइवर सर्किट शॉर्ट होगा तो सीरीज बोर्ड में जब भी आप इसको लगाओगे आपका जो सीरीज बल्ब होगा वो जलेगा, फुल जलेगा। तो सीरीज बल्ब जलेगा, इसका मतलब आपका सर्किट में कहीं शॉर्टिंग है। तो ऐसे पता चल जाएगा आपका सर्किट में शॉर्टिंग है या फिर नहीं है। और इसके बाद में दोस्तों हमें चेक करना है ये दोनों तार में 220 वोल्ट एसी सप्लाई सही से ड्राइवर सर्किट तक जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, एक तार के साथ में एक प्रोब को लगा देंगे। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो ड्राइवर सर्किट में यहाँ पर ये जो लाल वाला और ये जो काला वाला, ये जो दोनों तार लगा हुआ है, इन दोनों तार में ही 220 वोल्ट एसी सप्लाई एंट्री लेता है। तो ये दोनों तार यहाँ पर सोल्डरिंग हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर और यहाँ पर। तो इन दोनों पॉइंट में लगाना है एक प्रोब को और ये दोनों तार के साथ में एक प्रोब को लगाना है।
तो देखिए किस पॉइंट के साथ में यहाँ पर हमारा साउंड आता है। देखिए इस पॉइंट के साथ में साउंड आ रहा है, तो इसका मतलब ये वाला तार दोस्त हमारा सही है, ये वाला तार हमारा इस पॉइंट के साथ में कनेक्ट है। तो यहाँ पर इसमें हमारा 220 वोल्ट एसी सप्लाई जा रहा होगा। और इसके बाद में ये वाला तार में लगाते हैं, बाकी यहाँ पर इस पॉइंट में लगाते हैं, तो इसमें भी हमारा साउंड आ रहा है। तो इसका मतलब ये तार भी दोस्तों हमारा सही है और इस तार में, ये दोनों तार में हमारा 220 वोल्ट एसी सप्लाई ये सर्किट में जा रहा है। तो अभी हमें ये दोनों तार को फिर से सीरीज बोर्ड में लगा देना है और इसके बाद में मल्टीमीटर के माध्यम से यहाँ पर 220 वोल्ट एसी सप्लाई आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को मैंने 600 वोल्ट डीसी में लगा दिया हूँ और मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को यहाँ पर लगाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा 217 दिखा रहा है, तो हमारा यहाँ पर 217 एसी सप्लाई आ रहा है। और इसके बाद में दोस्तों हमारा जो आउटपुट का डीसी सप्लाई होता है उसको चेक करेंगे। तो उसके लिए मैंने मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी में लगा देता हूँ और ये जो दोनों प्रोब है इनको मैंने लगाता हूँ यहाँ पर, ये रेड और ब्लैक दोनों पॉइंट पर। तो देखते हैं हमारा कितना वोल्टेज आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जीरो वोल्टेज दिखा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसका मतलब हमारा जो ड्राइवर सर्किट है ये हमारा बिल्कुल भी वोल्टेज आउटपुट नहीं कर रहा है। तो हमारा ड्राइवर सर्किट ही ख़राब है और हमारा एम सी पी सी भी सही है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ड्राइवर सर्किट में हमारा जो एसी सेक्शन में जितने भी सारे कंपोनेंट लगे हुए हैं इनको चेक करेंगे। तो ये जो दोस्तों हमारा ड्राइवर सर्किट है इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको इस प्रकार से पलट देता हूँ और इसको पलटने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा दो फ्यूज़ रजिस्टर लगे हुए हैं। इन दोनों फ्यूज़ रजिस्टर को चेक करना है और एक हमारा एमओ भी लगा हुआ है, इसको चेक करना है। और यहाँ पर एक ड्रम इंडक्टर कॉयल लगा हुआ है, इसको चेक करना है और ये वाला कॉयल को भी चेक करना है। और बाकी कैपेसिटर को देखना है, कहीं कैपेसिटर अगर ख़राब होगा तो आपका जो लाइट होगा वो ब्लिंकिंग करेगा। ये अगर ख़राब होगा तो आपका लाइट ब्लिंकिंग करेगा लेकिन थोड़ा बहुत जलेगा। तो कैपेसिटर हमारा सही है, यहाँ पर हमारा लाइट बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो सबसे पहले ये जो दोनों फ्यूज़ रजिस्टर है इनको ही चेक करेंगे। तो दोस्तों फ्यूज़ रजिस्टर को चेक करने के लिए सबसे पहले मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी वाला मोड में लगा देना है और इसके बाद में फ्यूज़ रजिस्टर का दो लेग होता है, आप लोग देख सकते हैं ये जो फ्यूज़ रजिस्टर है इसमें दो लेग है दोस्तों। मैं यहाँ पर पास से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, इस साइड में एक लेग है और यहाँ पर एक लेग है। ये वाला लेग हमारा ये लाल वाला तार के साथ में लगा हुआ है और ये वाला लेग हमारा सर्किट में गया हुआ है। तो इन दोनों लेग के साथ में ये दोनों प्रोब को लगाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा साउंड आना चाहिए या फिर कुछ वैल्यू आना चाहिए, लेकिन कुछ भी साउंड कुछ भी वैल्यू नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों ये जो हमारा रजिस्टर है ये ख़राब हो चुका है, ये ओपन हो चुका है, तो इस वजह से हमारा सप्लाई नहीं जा रहा है। तो दूसरा रजिस्टर को भी चेक कर लेते हैं, ये दूसरा रजिस्टर है तो इसमें भी दो लेग है, तो इसका दोनों लेग में भी हम मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को लगाते हैं।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी हमारा कुछ भी साउंड और कोई भी वैल्यू नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब ये दूसरा रजिस्टर भी दोस्तों हमारा ख़राब है। तो ये दोनों रजिस्टर ख़राब हो चुके हैं। तो ये दोनों रजिस्टर क्यों ख़राब होता है मैं आपको बता देता हूँ। अगर हमारा सर्किट में आगे में कहीं भी शॉर्टिंग होगा या फिर कोई भी ट्रांजिस्टर आईसी ख़राब होगा तो क्या होता है, यहाँ पर ये जो एमओवी लगा हुआ होता है ना, ये हमारा शॉर्ट हो जाता है। ये एमओवी हमारा शॉर्ट हो जाता है और एमओवी हमारा शॉर्ट होने की वजह से ये जो दोनों रजिस्टर होते हैं ये हमारा ओपन हो जाते हैं। तो ये एमओवी को अभी हमें चेक करना है ये शॉर्ट है या फिर नहीं है। तो एमओवी का भी दोस्तों हमारा दो लेग होता है। ये जो हमारा नीला रंग का दिखाई दे रहा है ना, इसमें भी दो लेग है, आप लोग को दिखाई दे रहा होगा इस साइड में, ये वाला एक लेग और यहाँ पर ये दूसरा लेग। तो इसका नंबर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, छोड़िए इसका नंबर की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी हमें इसको सिर्फ चेक करना है। तो इसका जो दोनों लेग है, इन दोनों लेग के साथ में मैंने क्या करता हूँ, मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को लगाता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा फुल शॉर्ट है, यहाँ पर मल्टीमीटर में साउंड आ रहा है। तो जैसा मैं आपको बता रहा था ये एमओवी हमारा शॉर्ट हो चुका है। तो इसका मतलब दोस्तों ये ड्राइवर सर्किट में कहीं ना कहीं शॉर्टिंग हुआ होगा, जिस वजह से ये एमओवी शॉर्ट हुआ है और ये दोनों फ्यूज रजिस्टर ओपन हो चुके हैं। और यहाँ पर जो 220 वोल्ट एसी सप्लाई आ रहा है वो आगे ड्राइवर सर्किट में नहीं जा पा रहा है, इसीलिए आउटपुट में कोई भी डीसी वोल्टेज नहीं दिखा रहा था मल्टीमीटर में। और दोस्तों ये एमओवी ख़राब होने का यानी कि एमओवी शॉर्ट होने का और भी एक कारण है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर दोस्तों यहाँ पर 220 वोल्ट एसी सप्लाई का जगह उससे ज़्यादा वोल्टेज आ गया, यानी कि लगभग 300 या फिर 350 या फिर 400 वोल्ट एसी सप्लाई आ गया, तो ये जो एमओवी होता है ये अपने आप ही शॉर्ट हो जाता है और दोनों फ्यूज रजिस्टर को ओपन कर देता है, ताकि जो ज़्यादा वोल्टेज है वो आगे सर्किट में नहीं जा पाए और सर्किट हमारा प्रोटेक्ट हो जाए। इसीलिए भी हमारा ये जो एमओवी होता है ये शॉर्ट हो जाता है और ये दोनों फ्यूज रजिस्टर ओपन हो जाते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये एमओवी को यहाँ से हटा देंगे। तो दोस्तों अभी मैंने मल्टीमीटर को साइड में रखता हूँ और यहाँ पर ये जो ड्राइवर सर्किट का आउटपुट का दोनों तार है इनको मैंने सबसे पहले हटा लेता हूँ। इसके बाद में एमओवी को यहाँ से निकालूंगा। तो दोस्तों मैंने ये दोनों तार को काट लेता हूँ, सोल्डरिंग निकल ही नहीं रहा था। और इसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये जो एमओवी है इसको मैंने निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों अभी मैंने एमओवी को निकाल लिया हूँ और इसके बाद में हमें मल्टीमीटर से ये एमओवी जहाँ पर लगा हुआ था इसको कंटिन्यूटी मोड पर चेक करना है, यहाँ पर और शॉर्टिंग दिखा रहा है या फिर नहीं दिखा रहा है। तो अभी मैंने क्या किया हूँ, मल्टीमीटर को ये जो हमारा कंटिन्यूटी वाला मोड है यहाँ पर लगा दिया हूँ। और इसके बाद में ये जो मल्टीमीटर का दोनों प्रोब है इनको क्या करता हूँ, एमओवी जहाँ पर लगा हुआ था वो दोनों पॉइंट पर लगाता हूँ। तो यहाँ पर अगर आवाज़ आएगा तो इसका मतलब हमारा ये जो ड्राइवर सर्किट में शॉर्टिंग है तो यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रहा है, आप लोग सुन सकते हैं। देखिए यहाँ पर दोनों प्रोब को मिलाने से आवाज़ आ रहा है, लेकिन ये एमओवी जो लगा हुआ था इस जगह पर लगाने से दोनों प्रोब को कोई भी साउंड नहीं आ रहा है।
तो चलिए इसको हमने हटा लिए हैं। और ये जो हमारा दोनों फ्यूज़ रजिस्टर है, इनका जो दूसरा लेग है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये वाला जो रेड वाला तार है ये हमारा इस फ्यूज़ रजिस्टर का ये वाला लेग पर लगा हुआ है। तो ये फ्यूज़ रजिस्टर ख़राब हुआ है, तो हमें क्या करना है, ये वाला तार को ये वाला लेग पर लगा देना है यहाँ पर। और ये ब्लैक वाला तार हमारा फ्यूज़ रजिस्टर का ये वाला लेग पर लगा हुआ है, तो यहाँ से हटा के यहाँ पर लगा देना है। तो चलिए ये दोनों तार को मैंने हटा लेता हूँ सबसे पहले। तो देखिए मैंने निकाल लिया हूँ और इसके बाद में मैंने सोल्डरिंग कर लेता हूँ जहाँ पर बताया था, यानी कि ये जो फ्यूज़ रजिस्टर का दूसरा लेग है, इन दोनों लेग के साथ में ये दोनों तार को सोल्डरिंग कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, अभी मैंने ये दोनों तार को सही से सोल्डरिंग कर लिया हूँ। और इसके बाद में ये जो हमारा आउटपुट का दोनों तार है, यहाँ पर हम वोल्टेज को चेक करेंगे। तो मैंने मल्टीमीटर को क्या करता हूँ, 200 वोल्ट डीसी में लगा देता हूँ। और सबसे पहले मैंने यहाँ पर सीरीज लाइन से ही इसको सप्लाई देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये दोनों तार को मैंने सीरीज बोर्ड में लगा लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। और स्विच भी हमारा ऑन है। तो अभी मैंने क्या करता हूँ, दोनों प्रोब को यहाँ पर लगाता हूँ। तो प्लस माइनस सही से देख के मैं लगाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा 96 95 ऐसा वोल्टेज दिखा रहा है। तो इसका मतलब दोस्तों हमारा इस ड्राइवर सर्किट में कभी ना कभी 220 से ज़्यादा वोल्ट आया होगा, जैसे कि 300 वोल्ट आया होगा या फिर 400 वोल्ट आया होगा। और उस वजह से ये ड्राइवर सर्किट को प्रोटेक्शन देने के लिए ये जो एमओवी है दोस्तों, ये अपने आप में ही शॉर्ट हो चुका है और दोनों फ्यूज़ रजिस्टर को ओपन कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा ड्राइवर सर्किट काम नहीं कर रहा था। अभी मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारा आउटपुट में वोल्टेज बन रहा है। मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं 96.3 वोल्टेज दिखा रहा है। तो ये हमारा सही है। अभी मैंने क्या करता हूँ, इसको सबसे पहले सीरीज लाइन से निकाल लेता हूँ, इसका जो मेन लीड है। और उसके बाद में ये जो प्लस वाला तार है इसको मैंने प्लस के साथ में, और जो ये माइनस वाला तार है इसको मैंने माइनस के साथ में सोल्डरिंग करूँगा। तो अभी मैंने ये दोनों तार को सोल्डरिंग कर लिया हूँ और सीरीज बोर्ड में ये दोनों तार को लगा के चेक करके देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सीरीज बोर्ड में लगाते ही यहाँ पर हमारा लाइट इस प्रकार से ये जलता है और बुझता है। तो अभी क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट में लगाएंगे, देखते हैं क्या होता है डायरेक्ट में लगा के। तो डायरेक्ट में मैंने लगा लेता हूँ और ये देखिए दोस्तों, डायरेक्ट में लगाने से ये हमारा बढ़िया से जल रहा है। तो सीरीज में ये क्या हो रहा था, इसमें जो ज़्यादा वाट होने की वजह से ये सीरीज में अच्छे से नहीं जल पा रहा था। अगर डायरेक्ट में लगाते हैं तो ये हमारा सही से जलता है। आप लोग देख सकते हैं बढ़िया से लाइट दे रहा है। तो इस प्रकार से ये जो एलईडी है ये हमारा सही हो चुका है। अगर दोस्त आपका ड्राइवर सर्किट सही है, यानी कि ड्राइवर सर्किट से सही से वोल्टेज आ रहा है, लेकिन आपका जो एम सी पी सी बी है वो ख़राब हो चुका है, तो आप क्या करिए, ये एम सी पी सी बी को ही बदल दीजिए। आपको चेक करना है ड्राइवर सर्किट का आउटपुट में वोल्टेज आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। अगर वोल्टेज आ रहा है तो आप जो एम सी पी सी बी है उसको चेंज कर दीजिए, आपका सही हो जाएगा। और ड्राइवर सर्किट में कितना वोल्टेज आ रहा है इसको भी चेक करना है। जैसे कि ये ड्राइवर सर्किट के ऊपर में लिखा हुआ था आप लोग देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ था आउटपुट में ये 75 से लेकर 81 वोल्ट आउटपुट करता है, लेकिन यहाँ पर हमने जब चेक कर रहे थे तो हमारा 90 वोल्ट कुछ दिखा रहा था, तो वो सही है, 10-15 वोल्ट इधर उधर हो सकता है। लेकिन अगर आधा वोल्टेज दिखाएगा, यानी कि यहाँ पर अगर 40 वोल्टेज दिखाएगा, 30 वोल्टेज दिखाएगा, तो इसका मतलब ये लो वोल्टेज प्रॉब्लम होगा और यहाँ पर कैपेसिटर वगैरह चेंज करना पड़ेगा। कैपेसिटर को चेंज करने से वोल्टेज सही हो जाता है। और दोस्तों अगर आपका एम सी पी सी बी और ये ड्राइवर सर्किट दोनों ही ख़राब हो चुके हैं और ये दोनों चीज़ आपको इलेक्ट्रॉनिक की दुकान पर नहीं मिल रहा है, तो आप इस प्रकार का जो अल्फा डी होता है इसको ले आइए। ये दोस्तों एक 40 वाट का अल्फा डी है, ये लगभग सभी प्रकार का वाट में मिलता है। तो आपको जितना भी वाट का अल्फा डी चाहिए उतना ही वाट का अल्फा डी ले आना और उसको यहाँ पर लगा देना है। ये दोस्तों आराम से फिट यहाँ पर हो जाता है, आप लोग देख सकते हैं। और इसमें भी दोस्तों बहुत अच्छा रोशनी मिल जाता है। और इसमें हमारा दो पॉइंट होता है, ये दोनों पॉइंट के साथ में डायरेक्ट हमारा जो 220 वोल्ट एसी सप्लाई से जो दोनों तार आता है उनको ही लगा देना है। और उसके बाद में ये हमारा डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी सप्लाई से ही जलेगा। इसमें कोई भी ड्राइवर सर्किट लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें ही ड्राइवर सर्किट आप लोग देख सकते हैं लगा हुआ है। और यहाँ पर सी ओ एन वन लिखा हुआ है, तो यहाँ पर ये दोनों पॉइंट के साथ में 220 वोल्ट एसी सप्लाई का दोनों तार को लगाना पड़ता है। और इसको यहाँ पर स्क्रू के माध्यम से कस लेना है और इसको पैकिंग वगैरह करके यहाँ पर वायर वगैरह लगा के इसको रिपेयर कर लेना है। इस प्रकार से भी आप ये जो एलईडी लाइट होता है इसको रिपेयर कर सकते हो अगर आपका ड्राइवर सर्किट और एम सी पी सी बी दोनों ख़राब हो चुके हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।